सरकार संकट में है, लेकिन मुश्किलों के बीच भी कुछ चीजें रुकती नहीं हैं। Madhya Pradesh के मंत्री सुरेंद्र बघेल और विधायक नीलांशु चतुर्वेदी का जन्मदिन सियासी संकट के बीच आ गया, लेकिन सी एम कमलनाथ दोनों के जन्मदिन के जश्न में शामिल हुए। उधर विरोधी खेमे में भी जश्न का माहौल दिखा। बीती रात पूर्व सी एम SHIVRaj SINGH CHOUHAN के साथ BJP के विधायक दो बसों में सवार होकर सीहोर के एक होटल में पहुंचे। सबने साथ साथ डिनर का आनंद लिया। कुल मिलाकर कोशिश ये कि इसी बहाने विधायक एकजुट रहें। एक तरफ BJP और Congress दोनों दल विधायकों को एकजुट रखने की कोशिश में हैं, तो दूसरी तरफ सियासी शहमात का खेल भी जारी है। इसके तहत कल BJP नेता राज्यपाल लालजी टंडन से मिले और कमलनाथ सरकार द्वारा निगम मंडलों की नियुक्तियों पर रोक लगाने की मांग की। BJP का तर्क है कि जब तक फ्लोर टेस्ट नहीं हो जाता तब तक इस तरह की नियुक्तियां न हों।
हमने महामहिम से ये आग्रह किया है कि तत्काल इन नियुक्तियों पर जो संवैधानिक पदों पर की जा रही है रोक लगाई जाए। अब इतनी क्या जल्दी थी मुख्यमंत्री जी कि रातों रात चीफ सेक्रेटरी बदले जा रहे हैं।
एक तरफ Congress और BJP में सियासी जंग छिड़ी है, तो दूसरी तरफ स्पीकर और गवर्नर के बीच लेटर वॉर शुरू हो गया। Madhya Pradesh विधानसभा के स्पीकर एन पी प्रजापति ने राज्यपाल को एक चिट्ठी भेजी है, जिसमें उन्होंने Bengaluru में मौजूद Congress विधायकों की सुरक्षित वापसी में मदद की मांग की है।
सोलह सदस्य कहाँ हैं? उनको लाने की बात क्यों नहीं होती है? कौन लोग हैं जो ले गए हैं और कौन लोग हैं जो नहीं आने दे रहे हैं? ये चिंता का विषय मेरा नहीं है, ये समूचे लोकतंत्र का है, क्योंकि मैं लोकतंत्र के मंदिर में खड़ा हूं और लोकतंत्र यहां से शुरू होता है। लेकिन लोकतंत्र के मंदिर को क्वेश्चन मार्क लगाकर, छुपाकर अन्य जगहों से मेरे ऊपर वार किए जा रहे हैं। क्या लोकतंत्र अक्षुण्ण रहेगा? क्या ये लोकतंत्र का मंदिर अक्षुण्ण रहेगा? अब प्रश्न ये पैदा हो गया है।
स्पीकर की चिट्ठी का राज्यपाल लालजी टंडन ने भी तीखा जवाब दिया। टंडन ने विधायकों की वापसी सुनिश्चित कराने को लेकर स्पीकर की भूमिका पर सवाल उठाते हुए कहा है, बीते आठ दस दिनों से आप जिस पीड़ा से गुजर रहे होंगे उसका भी मुझे अंदाजा हो रहा है। यद्यपि इन दिनों में इस संबंध में सदस्यों की जानकारी प्राप्त करने के बाबत आपके द्वारा किए गए प्रयासों का उल्लेख पत्र में नहीं है, फिर भी मैं मानता हूं कि निश्चित रूप से आपने समुचित प्रयास किए होंगे। लालजी टंडन ने चिट्ठी में यह भी कहा है कि लगता है स्पीकर ने गलत पते पर चिट्ठी भेज दी। आपने अपने पत्र के अंतिम पैराग्राफ में विधायकों की सुरक्षा की मांग की है। प्रदेश के सभी नागरिकों की सुरक्षा का दायित्व कार्यपालिका का है और आप उससे ही सुरक्षा चाहते होंगे, किंतु त्रुटिवश ये पत्र मुझे प्रेषित हुआ प्रतीत होता है। इसी बीच पूर्व सी एम SHIVRaj SINGH की अर्जी पर आज सुप्रीम कोर्ट में फिर सुनवाई होगी। कल सर्वोच्च अदालत ने फ्लोर टेस्ट को लेकर मुख्यमंत्री कमलनाथ और स्पीकर एन पी प्रजापति से जवाब मांगा था। उधर Madhya Pradesh Congress भी सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई। Congress ने अपनी अर्जी में BJP पर सोलह विधायकों को बंधक रखने का आरोप लगाया है। याचिका में कहा गया है कि सोलह विधायकों की गैर मौजूदगी में बहुमत परीक्षण नहीं हो सकता। Congress ने फ्लोर टेस्ट के लिए राज्यपाल के निर्देश पर भी सवाल उठाया है। इसी बीच Congress के सोलह विधायकों में एक मनोज चौधरी के भाई बलराम चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर अपने विधायक भाई को अवैध तरीके से Bengaluru में रखने का आरोप लगाया है। सुप्रीम कोर्ट से उनकी रिहाई का आदेश देने को कहा गया है। गौरतलब है कि कल Congress के बागी विधायकों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर स्वेच्छा से Bengaluru में होने का दावा किया था।
हमारे जितने विधायक हैं, बाईस पूरे Madhya Pradesh के विधायकों से, मंत्रियों से पूछो, हमसे ज्यादा मंत्रियों विधायक से ज्यादा शक्तिशाली अधिकारियों की चलती है, अधिकारियों की ज्यादा चलती है। समय का अभाव है और ये जितने भी लोग आए स्वयं अपनी स्वतः खुद की इच्छा से आए हैं। सरकार के पास समय नहीं है, समय का अभाव है, इसलिए हम लोग यहाँ उपस्थित हैं।
चिट्ठी पर चिट्ठी, मुलाकात दर मुलाकात और कानूनी दांवपेच, फिलहाल Madhya Pradesh का सियासी संकट इन्हीं के इर्द गिर्द सिमटा हुआ है। दिल्ली से संजय शर्मा और भोपाल से रवीश पाल सिंह के साथ आज तक ब्यूरो।